Hello students, welcome to my channel Vision Study IQ. आज का हमारा टॉपिक है CAG, Comptroller and Auditor General of India हम इसे कहेंगे। ये कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस है इसका। हमने यूपीएससी सुना है, इलेक्शन कमीशन सुना है, ठीक है, लेकिन हमें CAG बहुत कम लोगों को पता है, लेकिन ये भी एक इम्पॉर्टेंट पार्ट है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का, तो इसको हम डिटेल में समझते हैं। तो देखिए हमारे फोर कॉन्स्टिट्यूशनल वॉच डॉग है, तो हमारे इंडिया को डेवलप करने के लिए, स्ट्रांग बना के रखने के लिए ये हम कहेंगे कि चार वॉच डॉग है, बहुत ही ज़रूरी और इम्पोर्टेंट है। जैसे कि देखिए इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया क्या करता है, इलेक्शन कंडक्ट करता है, इलेक्शन में अगर कुछ गलत होता है उसे रोकता है ताकि इलेक्शन प्रॉपरली हो और सही कैंडिडेट चुनकर बाहर आए। अगर सही कैंडिडेट आएगा तो वो सही काम करेगा, ठीक है। उसके बाद देखिए यूपीएससी, यूपीएससी क्या करता है, यूपीएससी जो क्लास वन ऑफिसर्स होते हैं उनके लिए एग्ज़ाम कंडक्ट करता है और उसका यही इंटेंशन होता है कि सही ऑफिसर हमारे एडमिनिस्ट्रेटर एडमिनिस्ट्रेशन में आए और वो प्रॉपरली काम करे, ठीक है। तो अगर सही ऑफिसर आएगा, यूपीएससी प्रॉपरली कंडक्ट होगा, तो आगे जाके हमारा इंडिया स्ट्रांग बनेगा। अगर सोचिए यूपीएससी किसी को भी चुन के लाता है या उसका काम प्रॉपरली नहीं करता है, करप्शन हो रहा है, कोई भी चुन के आ रहा है या क्लास वन ऑफिसर, तो आगे जाके वो क्या काम करेगा, किस तरह का काम करेगा और हमारी कंट्री एकदम वीक हो जाएंगी, पॉलिसी सही नहीं बनेगी। उसके बाद देखिए सुप्रीम कोर्ट क्या करता है, लॉ को इस्टेब्लिश करके रखना, ठीक है। अगर कोई क्रिमिनल एक्ट करता है या किसी पे कुछ बड़ा केस चलता है उसको सज़ा देने का काम भी सुप्रीम कोर्ट का होता है। तो इस तरह से हमने इलेक्शन कमीशन, यूपीएससी और सुप्रीम कोर्ट की हमको एक बेसिक आइडिया है क्या करते हैं। मगर CAG, CAG हमारे लिए नया है, लेकिन ये बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए फोर कॉन्स्टिट्यूशनल वॉच डॉग में ये आता है, तो हमको CAG की स्टडी इस वीडियो में करना है कि ये क्या है, इसका काम क्या है, ये क्या करता है, हम इस, इस वीडियो में सीखेंगे। तो देखिए आपको बेसिक बताता हूँ क्या क्या है। धन के व्यय वो प्राप्ति का लेखा जो लेखा जोखा ऑडिटिंग करने के लिए CAG का पद बनाया गया है। बहुत प्योर हिंदी है लेकिन आपको मैं समझाता हूँ। देखिए हमारा जो हम टैक्स भरते हैं, ठीक है, तो ये कहाँ जमा होता है, हमारे गवर्नमेंट को ये जाता है, तो वो कहाँ खर्च हो रहा है, ठीक है, और कहाँ से आ रहा है, ठीक है। तो इसका जो लेखा जोखा करने का काम कौन करता है, तो वो हमारा CAG करता है। हम देखिए अलग अलग टैक्स देते हैं गवर्नमेंट को, तो हमारा जो टैक्स गवर्नमेंट के पास जाता है तो गवर्नमेंट क्या करती है, उसको प्रॉपरली पॉलिसीज़ बनाने के लिए या हमारे लिए यूज़ करती है अलग तरह के पॉलिसीज़ या डेवलपमेंट के लिए। तो वो हो रहा है या नहीं हो रहा है, ये प्रॉपरली इसका यूज़ हो रहा है कि नहीं हो रहा है, ये पैसों का काम, ऑडिटिंग का काम कौन करता है, CAG करता है। तो देखिए ये हो गया एकदम बेसिक काम इसका, और इसकी स्टडी करते हैं हम।
अब ये देखिए, ये पॉइंट मोस्ट इंपॉर्टेंट है CAG को समझने के लिए। He is the guardian of the public purse. क्या है public purse? And controls the entire financial system of the country at both the level, the centre and the state. तो एक क्वेश्चन आता है कि जो CAG होता है कि वो सिर्फ सेंटर पे काम करता है, तो इसका आंसर है नहीं, at both the level, centre and state, दोनों जगह पे वो काम करता है। किससे रिलेटेड? इंटायर फाइनेंशियल सिस्टम से रिलेटेड। और he is the guardian of the public purse, ये गार्डियन है। पब्लिक पर्स मतलब क्या, हम जो टैक्स भरते हैं, जैसे मैंने पहले भी कहा, हम अलग अलग तरह का टैक्स भरते हैं, तो ऐसा तो नहीं होगा कि हम जो टैक्स भर देंगे ये पैसा को मिनिस्टर लेके भाग जाएगा, होता है ये। तो आगे हम देखेंगे कि उसको कौन कंट्रोल करता है अगर ऐसा हुआ तो। तो हमारा पैसा ये गार्डियन है, ये वो देखता है कि जो पैसा आया है इसका रीयूज़ कहाँ हो रहा है, पब्लिक के हित में हो रहा है या कोई मिनिस्टर ही अपने जेब में डाल रहा है। तो ये पूरा एक गार्डियन होता है, तो यही उसका बेसिक काम होता है। तो देखिए CAG जो है ये post controller and auditor auditor general of India, तो इसे अपॉइंटमेंट क्या, इसके अपॉइंटमेंट कौन करता है, ओथ या अफर्मेशन कौन लेता है इसकी, या रिजिग्नेशन अगर इसको लेटर देना है तो ये किसको देगा, ठीक है। तो ये तीनों का आंसर देखिए एक ही है, प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया। इसकी अपॉइंटमेंट कौन करते हैं, तो हमारे प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया। इसको जिसकी जो ओथ या हम कहेंगे अफर्मेशन होती है कौन दिलाता है, प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया। अगर इसको रिज़ाइन करना है, रिजिग्नेशन लेटर देना है तो किसके पास देंगे ये, तो प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया। तो यहाँ पे बहुत सारे हमारे क्वेश्चन कवर हो गए। अगर एग्जाम में घुमा फिरा के आता है कि इसके अपॉइंटमेंट कौन करता है, आंसर है ये रिजिग्नेशन लेटर इसको किसके पास देना है, तो हमारे पास अब इसका आंसर है ये इसकी ओथ अफर्मेशन जो होती है वो कौन दिलाता है, तो वो भी प्रेसिडेंट है। तो हम इस वीडियो को एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से ही बनाया है कि ताकि धीरे धीरे जैसे आप पूरा वीडियो देख लेंगे तो CAG से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन है इसमें पूरे कवर किए गए हैं। तो बहुत ही सिंपल तरीके से मैंने बनाया है, तो प्लीज़ आप इस वीडियो को पूरा देखें। इसके बाद एक important point, doctor B R Ambedkar said, B R Ambedkar ने देखिए क्या क्या कहा था, CAG हमारी जो पोस्ट होती है CAG की, important office under constitution of India. तो इन्होंने कहा था ये बहुत ही इंपॉर्टेंट ऑफिसर है कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया। ऐसा क्यों कहा था? ऑब्वियसली एक इंपॉर्टेंट ऑफिसर है, क्यों? Guardian of the public purse most important है। देखिए जो पैसा हम टैक्स, मैंने कहा कि हम जो भरते हैं तो ऐसा नहीं होना चाहिए कि हम हमारा टैक्स भर देंगे खून पसीने की कमाई और उसे कोई लेकर भाग जा रहा है, तो उसको कंट्रोल कौन करता है, इसका गार्डियन ये होता है पूरे पैसों का। अगर सो थोड़ी देर के लिए सोचिए, अगर ये नहीं होती पोस्ट तो हम जो पैसा अगर टैक्स का भर देंगे तो ये पूरे मिनिस्टर या हम कहेंगे कोई अगर ले लेंगे तो क्या हमारी डेवलपमेंट होगी, हमारा इतना जो पैसा हम दे रहे हैं टैक्स का तो खून पसीने का, तो इसका मिसयूज़ होगा। तो obviously guardian of the public purse, इसलिए उन्होंने कहा था कि ये एक इम्पॉर्टेंट ऑफिसर है अंडर कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया। और देखिए Head of the Indian Audit and Accounts Department. तो ये देखिए एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। पहले तो डॉक्टर अंबेडकर ने क्या कहा था इस पोस्ट के पोस्ट के बारे में, क्यों कहा था, और ये देखिए हेड होता है Indian Audit and Accounts Department का। तो इसके बाद क्वेश्चन आता है कि CAG को किस तरह से अपॉइंट किया जाता है या फिर इसकी एलिजिबिलिटी क्या है। तो देखिए हमारे नॉट मेंशन इन कॉन्स्टिट्यूशन, कि इसकी जो एलिजिबिलिटी है कॉन्स्टिट्यूशन में मेंशन नहीं की गई है, लेकिन जो होता है मैं आपको बताऊंगा, any I S I A S level officer can be appoint as a CAG of India. तो मोस्टली हम कहेंगे पूरी तरह से जो आई ए एस ऑफिसर है उनको ही CAG के पोस्ट के लिए अपॉइंट किया जाता है। अगर आप विकीपीडिया करेंगे तो जितने भी होके गए CAG के पोस्ट पे ऑफिसर, तो ये पूरे आई ए एस ऑफिसर ही थे, हम ऐसा कह सकते हैं। तो ये देखिए मेंशन नहीं है कॉन्स्टिट्यूशन में, कहीं मेंशन नहीं है कि इसके लिए क्या एलिजिबिलिटी होनी चाहिए, मगर मोस्टली आई ए एस ऑफिसर को ही अपॉइंट किया जाता है इस पोस्ट पे, क्योंकि वो लेवल की उनकी नॉलेज और वो कैपेबल होते हैं इस पोस्ट को हैंडल करने के लिए। इसके बाद देखिए मैंने जैसे कहा था कि ये एक कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है, ठीक है, तो कोई ना कोई आर्टिकल में इस, इसके बारे में बताया गया होगा। तो देखिए आर्टिकल 148 टू आर्टिकल 151 में इसके बारे में पूरी इंफॉर्मेशन दी गई है। अब हम एक एक करके उसको देखते हैं कि क्या बताया गया है इन आर्टिकल्स में। तो पहले लेते हैं आर्टिकल 100 एंड सॉरी 148 में देखिए क्या बताया गया है। There shall be a Comptroller and Auditor General of India who shall be appointed by the President. तो आर्टिकल में ये बताया गया है 148 में, there shall be a Comptroller and Auditor General of India who shall be appointed by the President. तो एक पोस्ट होंगी कंट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल की, जिसको अपॉइंट कौन करेगा, प्रेसिडेंट। तो हमने पहले देख लिया देख लिया था कि इसको अपॉइंट कौन करता है, प्रेसिडेंट। तो देखिए आर्टिकल में भी यही बताया गया है। इसके बाद आर्टिकल 149, इसमें क्या बताया गया है, duties and powers of of the Comptroller and Auditor General of India. तो इसकी क्या ड्यूटीज होती है, इसको क्या पावर्स दिया गया है, तो इस आर्टिकल में ये बताया गया है। अब देखिए ये स्टेट लेवल पे क्या करते हैं, ये अकाउंटिंग भी करते हैं और ऑडिटिंग भी करते हैं और सेंटर पे ऑडिटिंग करते हैं। तो सब में पहले क्या डिफरेंस है, अकाउंटिंग और ऑडिटिंग में क्या डिफरेंस है, तो जो कॉमर्स के स्टूडेंट्स हैं उनको अच्छी तरह से पता है, और तो मैं आपको बता देता हूँ। देखिए अकाउंटिंग और ऑडिटिंग में माइनर डिफरेंस हम कहेंगे कि पैसा कहाँ कहाँ खर्च हुआ उसका लेखा जोखा रखना मतलब अकाउंटिंग, ठीक है, यहाँ पैसा खर्च हुआ, वहाँ पैसा खर्च हुआ। और ऑडिटिंग, ऑडिटिंग मीन्स इंपॉर्टेंट है कि जहाँ पैसा खर्च होना था क्या वहाँ पैसा खर्च हुआ है, उसे कहते हैं ऑडिटिंग। तो यही काम होता है इसका मेनली कि ये अकाउंटिंग भी करते हैं और ऑडिटिंग भी करते हैं।
इसके बाद देखिए आर्टिकल 150 he advises the president with regard to prescription of the form in which the accounts of the centre and the state shall be kept. तो ये आर्टिकल्स में देखिए आपको ज़्यादा नहीं है, 148 टू 151 तक ही पूरी इंफॉर्मेशन दी गई है। इसके बाद देखिए आर्टिकल 151 ये इंपॉर्टेंट है। देखिए he submits his audit reports relating to the accounts of the centre to president. अब इन्होंने ऑडिट कर दिया, ठीक है, ऑडिट करने के बाद ये जो रिपोर्ट बनाते हैं तो ये किसको प्रेजेंट करते हैं, तो अगर ये सेंटर की रिपोर्ट बना रहे हैं, ठीक है, मैंने जैसे कहा था कि ये स्टेट को भी देखते हैं और सेंटर को भी ये देखते हैं, आ, आ, तो यहाँ पे अभी सेंटर की बात हो रही है, तो ये सेंटर की रिपोर्ट देते हैं प्रेसिडेंट को कि मैंने इस तरह से कहते हैं कि मैंने ऑडिट कर दिया है, जो पैसा खर्च होना था ये प्रॉपरली हुआ है नहीं, ये सब इस रिपोर्ट में है। तो आप प्रेसिडेंट इसके बाद क्या करते हैं, देखिए आप इसका डिफरेंस समझ लीजिए। आप प्रेसिडेंट क्या करेंगे, who shall in return place them before both the houses of parliament. अब यहाँ से प्रेसिडेंट का काम शुरू होता है, तो ये जो रिपोर्ट होती है ये both houses of the parliament में ये प्रेजेंट करते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे हो गया सेंटर की बात, अब आते हैं हम स्टेट पे क्या होता है। देखिए he submits his audit reports relating to the accounts of state to governor. अब स्टेट पे, स्टेट लेवल की जो इन्होंने ऑडिट रिपोर्ट बना दी तो ये गवर्नर को देंगे। अब गवर्नर किसको देंगे, who shall in return place them before the state legislature. तो स्टेट की बात हो रही तो वहाँ पे वो स्टेट लेजिस्लेचर को दे देंगे गवर्नर। ऐसा नहीं होगा कि जो CAG है डायरेक्ट वो स्टेट लेजिस्लेचर को दे देंगे, स्टेट पे नहीं, गवर्नर को देंगे, गवर्नर स्टेट लेजिस्लेचर को ये दे देंगे। सेंटर पे भी ऐसा नहीं होगा कि ये इनकी report directly both the houses of parliament में प्रेजेंट करेंगे, नहीं, ये प्रेसिडेंट को दे देंगे। इसके बाद ये प्रेसिडेंट का काम है कि हाउसेस में प्रेजेंट करे। तो देखिए ये इंपॉर्टेंट पॉइंट थे। तो ये किस आर्टिकल में बताए गए, आर्टिकल 151 में। तो देखिए इसके बाद देखिए ये तीन तरह की जो रिपोर्ट है, CAG ये क्या करते हैं, the CAG submit three audit reports to the president. तो प्रेसिडेंट को ये तीन तरह की ऑडिट रिपोर्ट्स प्रेजेंट करते हैं। Audit report on appropriation accounts, audit report on financial accounts and audit report on public undertaking. तो तीन तरह की ये रिपोर्ट करते हैं, appropriation accounts, audit report on financial account, audit report on public undertakings. तो क्या है ये public undertakings, audit report on financial account, appropriation account. तो आप इसका विकी कर लीजिए, आपको अगर आप सेल्फ इसकी रीड करेंगे तो आपको प्रॉपरली और भी कुछ पॉइंट्स मिल सकते हैं। तो मैं आप पे छोड़ता हूँ कि एटलीस्ट आप इतने जो है देख लीजिए क्या क्या इसके अंदर आता है इन रिपोर्ट्स के अंदर, तो आपको एक प्रॉपरली इसकी नॉलेज मिल जाएंगी। और अभी आगे भी वीडियो है, लेकिन सबसे पहले प्लीज़ अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो एक बार लाइक कर लीजिए। आगे भी और कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है तो एक रिक्वेस्ट है, प्लीज़ इसे लाइक कीजिए।
अब आती है इसकी सैलरी के बाद, ठीक है। His salary and other service conditions are determined by the parliament, ठीक है। तो इसे डिटरमाइन कौन करता है, इनकी सैलरी कहेंगे या कुछ और सर्विस कंडीशन कहेंगे कि ये कितने साल इस पोस्ट पे रहेंगे, क्या पावर्स होंगे, तो ये पार्लियामेंट डिटरमाइन करता है। तो देखिए his salary is equal to the जज ऑफ सुप्रीम कोर्ट। तो सुप्रीम कोर्ट को जितनी सैलरी होती है जज को, सुप्रीम कोर्ट के जज को, उतनी सैलरी किसको होती है, CAG को होती है। तो इम्पोर्टेंट पॉइंट्स था ये। देखिए और इनकी सैलरी कहाँ से दी जाती है, consolidate consolidated fund of India. Important है कि एग्जाम में आ सकता है कि CAG की सैलरी कहाँ से दी जाती है, तो पार्लियामेंट नहीं देता है, इसकी सैलरी यहाँ से निकाली जाती है, consolid consolidated fund of India, ठीक है। तो ये भी थे important points related to CAG. देखिए वीडियो थोड़ा सा लेंदी हो सकता है, मगर ये इम्पोर्टेंट पॉइंट्स थे। CAG एक इम्पोर्टेंट पॉइंट्स है, एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से ये इम्पोर्टेंट टॉपिक है। तो ये मत सोचिए कि वीडियो बहुत बड़ा हो रहा है, आप इसकी एक बार वीडियो को ज़रूर पूरी तरह से देख लीजिए ताकि इसकी पूरी और प्रॉपर आपको इन्फॉर्मेशन CAG की मिल जाए। तो ये ठीक नहीं है कि हाफ वीडियो देख लेना, ठीक है। वो कहते हैं ना कि हाफ नॉलेज is dangerous, तो अच्छे पॉइंट्स मैंने कवर किए हैं, तो आप पूरा इस वीडियो को पूरा देखिए। अब इसके हम टर्म की बात करते हैं, सिक्स ईयर और up to the age of sixty five years, ठीक है। तो क्या मतलब टर्म क्या बता रहा है ये, इसका सिक्स ईयर होता है, मतलब अगर किसी को अपॉइंट किया गया तो वो छः साल तक इस पोस्ट पे रह सकता है, सिक्स ईयर और up to the age of sixty five years. तो इसे समझना ज़रूरी है। तो समझ लीजिए कि कोई सिक्सटी ईयर्स में CAG की पोस्ट पे उसको अपॉइंट किया जाता है, वो साठ साल का हो गया है और तब उसको अपॉइंट किया गया। तो अब मुझे बोलिए क्या वो सिक्स इयर्स तक इस पोस्ट पे रह सकता है? तो इसका आंसर है नहीं, नहीं, ये बिल्कुल नहीं रह सकता। सिक्स इयर्स है इसका टर्म, मगर यहाँ पे देखिए the age of sixty five years, sixty five years से ज़्यादा का ज़्यादा तक आप इस पोस्ट पे नहीं रह सकते हैं। तो साठ साल के ये ऑलरेडी है, ठीक है। तो ये पाँच साल के बाद सिक्सटी फाइव ईयर्स के हो जाएंगे, मतलब ये पाँच साल तक ही रहेंगे, सिक्स साल तक, सिक्स इयर्स नहीं रहेंगे। अगर कोई सिक्सटी टू ईयर्स में अगर बनता है CAG, तो देखिए वहाँ भी वो सिक्स इयर्स नहीं रह पाएंगा इस पोस्ट पे, वो सिर्फ तीन साल ही रह पाएंगा। सिक्सटी टू में वो बन गए हैं, सिक्सटी थ्री, सिक्सटी फोर और सिक्सटी फाइव, ठीक है। तो ये सिक्सटी फाइव ईयर्स के हो जाएंगे तीन साल में, तो यहाँ सिर्फ ये तीन साल तक इस पोस्ट पे रहेंगे, सिक्स इयर्स नहीं। अगर कोई फिफ्टी नाइन ईयर्स में, देखिए यहाँ पे इंपॉर्टेंट है, फिफ्टी नाइन ईयर्स में कोई CAG बनता है तो आप बोलिए ये रह पाएगा सिक्स ईयर्स, तो बिल्कुल रह पाएगा। सिक्सटी फाइव ईयर्स तक ये आ, आ, सिक्सटी फाइव ईयर्स भी यहाँ पे एलिजिबल होगा और सिक्स इयर्स भी होगा। तो जैसे इनके छः साल हो जाएंगे तब वो सिक्सटी फाइव ईयर्स के हो जाएंगे, तो यहाँ पे वो रह सकता है, मगर ये दो कंडीशन में नहीं रह सकता है। मतलब सिक्सटी फाइव ईयर्स के बाद कोई भी इस पोस्ट पे नहीं रह सकता है, ठीक है। नॉर्मली सिक्स ईयर तक होता है, अगर कोई पच्चीस साल की उम्र में, तीस साल के, पैंतीस चालीस साल के बनेगा तो प्रॉपरली सिक्स ईयर्स वो रह पाएगा। अब हम देखेंगे इसकी इम्पीचमेंट प्रोसेस। इम्पीचमेंट प्रोसेस क्या होती है कि इसको किस तरह से रिमूव किया जाता है CAG को। तो देखिए, remove by president on the same ground and in same manner as a जज ऑफ सुप्रीम कोर्ट। तो रिमूव तो प्रेसिडेंट ही करेंगे, लेकिन इसका जो प्रोसेस होता है किससे सेम है, जिस तरह से सुप्रीम कोर्ट के जो जज है ना, उस उनको जिस तरह से रूम रिमूव किया जाता है या जिस मैनर में उन्हें रिमूव करने की जो प्रोसेस होती है सेम उस लागू होती है CAG को। तो क्या है, हमें पता है क्या सुप्रीम कोर्ट के जज को किस तरह से रिमूव किया जाता है। देखिए, लोकसभा में तो इतना आसान नहीं होता है CAG को या सुप्रीम कोर्ट के जो जज है उनको रिमूव करना। तो लोकसभा में एटलीस्ट हंड्रेड जो सीट हम कहेंगे सीट, या फिर राज्यसभा में फिफ्टी वोट वोट कहेंगे हम इसे, इनके अगेंस्ट होने चाहिए, तो उसके बाद ये ही प्रेसिडेंट उनको रिमूव कर सकता है। ये देखिए, मैंने आपको एक मोटा मोटा बता दिया। अगर आप डीप में इसकी स्टडी करना चाहिए तो सुप्रीम कोर्ट का आप जज को किस तरह से रिमूव किया जाता है वो पूरा प्रॉपरली देख लीजिए। तो लोकसभा में एटलीस्ट हंड्रेड जो पर्सन होते हैं, ठीक है, और राज्यसभा में जो फिफ्टी होते हैं, तो इसके अगेंस्ट होने चाहिए, तभी इनको रिमूव किया जाता है, तभी इनको प्रेसिडेंट रिमूव कर सकते हैं। तो और भी कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे CAG से रिलेटेड। देखिए, CAG has no control over the issue of money from the consolidated fund and many departments are authorized to draw money by issuing cheques without specific authority from CAG. तो यहाँ एक इंपॉर्टेंट देखिए, मैं आपको एक पॉइंट बताना चाहूँगा कि CAG has no control over the issue of money from from the consolidate consolidated fund of India. के हमारे जो consolidate consolidated fund of India से अगर कोई मनी इशू हो रहा है, किसी को यूज़ के लिए इशू हो रहा है, तो क्या ऐसा नहीं कह सकते हैं कि नहीं ये मनी गलत रीज़न के लिए यूज़ हो रहा है, ये नहीं पास होगा, ठीक है। तो यहाँ पे उनका एक्सेस नहीं होता है, जो कि बहुत गलत है, ठीक है। और उसके बाद देखिए, and many departments are authorised to draw money by issuing cheques without specific authority from CAG. तो यहाँ पे इनका यूज़ क्या है, देखिए CAG का हमारे इंडिया में कि मनी तो ऑलरेडी विड्रॉ हो गया है कंसोलिडेटेड फंड में से, पैसे यूज़ ले लिए किसी ने सौ करोड़ रुपए किसी प्रोजेक्ट के लिए, एग्जांपल हम कहेंगे, तो हमारे क्या ऐसा नहीं कहेंगे कि भाई जो ये सौ करोड़ रुपए इस प्रोजेक्ट को नहीं लगेंगे, आप ज़्यादा ले रहे हो। तो पैसे जब बाहर आ जाते हैं उसके बाद कहाँ यूज़ हुए हैं उस उसको ऑडिट करने का काम ही इनका होता है। मतलब ये रोक नहीं सकते हैं कंसोलिडेटेड फंड में से पैसे किसी को लेने से, किसी आ, कोई अगर प्रोजेक्ट है तो ये इस तरह से नहीं होना चाहिए। इनके नाम में देखिए कंट्रोलर एंड Auditor General है, तो इसे भी ये ऑडिट ही करते हैं, कंट्रोल नहीं है मनी का, कोई भी पैसे निकाल सकता है कंसोलिडेटेड फंड में से। तो देखिए उसके बाद who is concern only at the audit stage, जैसे मैंने कहा कि सिर्फ ऑडिट करते हैं कि पैसा निकल तो गया किसी प्रोजेक्ट के लिए, अब यूज़ कहाँ हुआ है सिर्फ ऑडिट करते हैं। When expenditure has already taken place, खर्चा तो हो गया, अब इनका काम है ऑडिट करना, पहले कुछ नहीं कर सकते हैं। मतलब अगर किसी ने कहा कि भाई एक्स वाई जेड प्रोजेक्ट के लिए सौ करोड़ रुपये लग रहे हैं, कि आप यहाँ पे CAG की परमिशन की कोई ज़रूरत नहीं है, कंसोलिडेटेड फंड में से पैसे निकालने के लिए डायरेक्ट निकाल सकते हैं, मगर यूज़ करने के बाद ऑडिट कौन करता है, हमारे CAG जी करते हैं, ठीक है। तो कंट्रोलर तो हम नहीं कहेंगे, सिर्फ ऑडिट ही कहते हैं, नाम में तो कंट्रोलर भी है, पैसों को कंट्रोल तो नहीं कर रहे है, ठीक है। आ, उसके बाद देखिए CAG of India differs totally from the CAG of Britain who has powers of both. तो हमारे जो CAG है ये पूरी तरह से अलग है ब्रिटेन के CAG से। वहाँ पे ब्रिटेन के CAG को दोनों भी पावर दी गई है कि किसी को अगर पैसा निकालना है, ठीक है, तो परमिशन CAG की लगेंगी। अब निकाल दिया पैसा, उसके बाद कहाँ यूज़ हो रहा है ये ऑडिट तो करते ही है CAG. तो देखिए controller as well as auditor general, ठीक है, तो ये दोनों लेवल पे काम करते हैं ब्रिटेन में। In other words in Britain the executive can draw money from the public exchequer only with approval of the CAG, most important है। तो ब्रिटेन में क्या होता है कि कोई एग्जीक्यूटिव जो होता है हमारा, तो अगर इनको पैसे निकालना है कोई प्रोजेक्ट के लिए तो CAG की परमिशन वहाँ लगती है, इंडिया में नहीं लगती। इंडिया में अगर कोई एग्जीक्यूटिव समझो कोई प्रोजेक्ट है उसके लिए 100-200 करोड़ लग रहे हैं, तो वहाँ पे उनको CAG की ज़रूरत नहीं है, पैसा निकाल सकता है, एक अलग प्रोसेस होती है। मगर ब्रिटेन में पैसा निकालते टाइम भी, ऑडिट के टाइम भी, निकालते टाइम तो कंट्रोलर की परमिशन लगती है, ऑडिट तो कंट्रोलर करता ही है। तो वहाँ का जो CAG है बहुत पावरफुल है और रियल सेंस में वो CAG है, क्योंकि वो कंट्रोल भी करता है और ऑडिट ऑडिट भी करता है, ठीक है। तो एक एक्ट बना था related to CAG, the parliament enacted the CAG's duties, powers and conditions of service, इसमें सब आता था। एक्ट 1971 में कब बना था ये? 1971, हमें याद रखना है। ये जो क्या कहेंगे हम, देखिए एक्ट कब बना था 1971 में, जो क्या किस चीज़ों को मेंशन करता था, duties, powers and condition of service of CAG, ठीक है। तो इसने किसने बनाया था, the parliament, ठीक है।
अब देखिए this act was amended in 1976 to separate accounts from the audit in the central government. तो ये जो एक्ट है तो गवर्नमेंट को बाद में लगा कि इसमें कुछ अमेंडमेंट क्या होता है, चेंजेस, इसमें कुछ चेंजेस लाए गए। This act was amended in 1976 में। पहले तो बना कब, 1971, हमें याद रखना है। अमेंड कब हुआ, इसमें चेंजेस कब आए, तो 1976 में चेंजेस आए क्या, to separate account from the audit in the central government. Account और ऑडिट्स को अलग कर दिया गया। तो ये एक एक्ट था रिलेटेड टू CAG. अब देखिए एक ये जो CAG की जो पोस्ट है वो इंडिपेंडेंस बॉडी है, मतलब देखिए ये सिर्फ रिस्पॉन्सिबल है पार्लियामेंट के लिए, किसी मिनिस्टर के लिए रिस्पॉन्सिबल ये नहीं है। मतलब क्या, देखिए अगर CAG, अगर ये जो पोस्ट है तो ये क्या करती है, पैसों की पब्लिक पर्स, जो हमारे जो टैक्स है, हमारे जो पैसे, इनकी ऑडिट भी करते हैं ये, ठीक है, ये अकाउंटिंग भी करते हैं मनी से रिलेटेड स्टेट लेवल पे और सेंटर लेवल पे। तो ठीक है, तो कोई मिनिस्टर क्या करेगा, उसको अगर आ, कुछ काम निकलवाना है CAG से तो फिर वो क्या करेगा, उसका काम आसानी से निकलवा देगा CAG को। या कोई मिनिस्टर ने समझो कोई घोटाला कर दिया, ठीक है, दो सौ करोड़ ले लिए उसने और सिर्फ यूज़ कितने किए, बीस करोड़, बाकी उसने उसके जेब में डाल दिया। तो अब यहाँ CAG का काम क्या होता है, शुरू होता है कि ऑडिट करता है कि भाई इस जो एग्जीक्यूटिव ने जो है ये प्रॉपरली जो पैसे लिए है इसका यूज़ किया है या नहीं किया, ये तो पावर्स हमारे CAG के पास है। तो अगर CAG इसको रिस्पॉन्सिबल होता मिनिस्टर को, तो फिर वो CAG को धमकाएगा, ठीक है, कि तू मेरे अंडर है भाई, तू मैं जो कहूँगा वही तुझे कहना करना पड़ेगा, वो CAG को धमकाएगा। तो इस कंडीशन में क्या होगा, ये कंट्रोलर Auditor General जनरल जो है हमारे प्रॉपरली काम नहीं कर पाएंगे। इसलिए इंडिपेंडेंस बॉडी ये सिर्फ रिस्पॉन्सिबल है पार्लियामेंट को, बाकी किसी मिनिस्टर को ये रिस्पॉन्सिबल नहीं है। तो यही पॉइंट है, no minister can represent the CAG in parliament, देखिए both houses, and no minister can be called upon to take any responsibility uh, for any action done by him. तो यही बताया गया कि कोई मिनिस्टर के लिए ये रिस्पॉन्सिबल नहीं है, एक ये सिर्फ रिस्पॉन्सिबल है पार्लियामेंट के लिए, ये अपना काम प्रॉपरली कर पाए। जो घोटाले देखिए, हम देखिए बहुत सारे अभी घोटाले सामने आ रहे हैं, ठीक है, तो टू जी स्कैम जो हुआ था, पिछले कई स्कैम हुए थे, तो इनको हमको तो पता है कि इस स्कैम में बड़े बड़े मिनिस्टर इन्वॉल्व थे, फिर भी ये सामने आए है, ठीक है, पूरा इन्होंने जो किया ये घोटाला, इतने पैसों का करप्शन हम कहेंगे, तो ये क्या ही होता है कि प्रॉपरली ऑडिट करता है, इनकी रिपोर्ट देता है पार्लियामेंट को, और फिर उसके बाद सॉरी प्रेसिडेंट को, या फिर अगर ये स्टेट पे है तो गवर्नर को, और फिर वो आगे देते हैं। तो इस तरह से ये मिनिस्टर इसमें फंस जाते हैं, या हम कहेंगे कि इनके जो घोटाले ये सामने आ जाते हैं, क्योंकि CAG उनके रिस्पॉन्सिबल नहीं हो, धमका नहीं सकते CAG को, एक इंडिविजुअल बॉडी ये होती है। तो यही no minister can represent the CAG in parliament both house and no minister can be called upon to take any responsibility for any action done by him. अगर CAG नहीं है तो कोई मिनिस्टर नहीं कहेगा कि भाई मैं CAG की ये जो फाइल है, जो ऑडिट रिपोर्ट है, ये आपको सबमिट करता हूँ, नहीं कर सकता है कोई भी। तो देखिए इस तरह के ये इसके काम होते हैं CAG के। इसके बाद देखिए जैसे मैंने कहा था कि इंडिपेंडेंस बॉडी है, he is provided with the security of tenure. तो अब देखिए हम वो एग्जांपल लेंगे कि कोई CAG की पोस्ट पे है तो आ, समझो कोई उस टाइम में कोई अगर स्कैम हो रहा है, ठीक है, कोई मिनिस्टर कोई स्कैम में है और उसकी ऑडिट ये हमारे CAG कर रहे हैं, तो उस टाइम में क्या है कि ये मिनिस्टर क्या करेगा, CAG उसकी अगर नहीं सुन रहा है और ऑडिट कर रहा है और उसकी रिपोर्ट वो किसी को देना है उसे, प्रेसिडेंट को या स्टेट लेवल पे हो रहा है तो गवर्नर को, तो इस टाइम में मिनिस्टर बहुत पावरफुल होते हैं, तो ये क्या कर देंगे, इसकी कई और बदली कर देंगे या इसको इसके टेन्योर टेन्योर समझो कितना देखा था हमने सिक्स ईयर है तो फोर इयर्स में इसको हटा देंगे। इस तरह से नहीं, इसको हमारे पार्लियामेंट ने इतनी सिक्योरिटी दिया है कि उसकी पोस्ट से इसको जब तक उसका पूरा ड्यूरेशन नहीं होता है कोई हटा नहीं सकता है, कोई भी उसमें दखल नहीं कर सकता है, ताकि अपना काम प्रॉपरली कर पाए। तो यही पॉइंट है, he is provided with the security of tenure. इस बहुत सिक्योरिटी दी गई है इसकी पोस्ट को, हटाना भी आसान नहीं था। हमने देखा ऊपर मोटा मोटा कि किस तरह से लोकसभा राज्यसभा में जैसे सुप्रीम कोर्ट को जिस के जज को जैसा इम्पीचमेंट किया जाता है, सेम इसकी प्रोसेस होती है, इतनी आसान नहीं होती इनको हटाना। सुप्रीम कोर्ट भी एक इंपॉर्टेंट बॉडी है, जो जज होते हैं हमारे सुप्रीम कोर्ट के, उनको भी अगर कोई भी मिनिस्टर धमका सकता है तो वैसा नहीं होता है, कोई उनके उनको भी उनके पोस्ट से कोई हटा नहीं सकता है। इंपॉर्टेंट पोस्ट है दोनों की, CAG की भी और सुप्रीम कोर्ट की भी। तो देखिए, और देखिए सैलरी, पेंशन और age of retirement can not be alter to his disadvantage after his appointment. तो वही ठीक है, कोई धमकी दे देंगे हमारे CAG को कि अगर तूने मेरे खिलाफ अगर ये रिपोर्ट भेज दी तो मैं तेरी सैलरी बंद कर दूंगा, तेरी जो पेंशन और जो है ठीक है तो तुझे रिटायर कर दूंगा, या फिर retirement can not be alter, ठीक है, तुझे वक्त से पहले रिटायर कर दूंगा, कोई धमकी नहीं दे सकता है इनको कि इसलिए इनको इतनी सिक्योरिटी दी गई, इंडिपेंडेंस दिया गया है कि प्रॉपरली जो घोटाले सामने आए, प्रॉपर जो पब्लिक का पैसा है ऑडिट हो और सही जगह पे यूज़ हो। अब एक आखिरी हम कहेंगे लास्ट मगर not least important point related to CAG. देखिए हिंदी में पद त्याग के बाद कोई सरकारी पद नहीं ले सकते, जिसको हिंदी अच्छी समझती है समझ गए होंगे। या फिर देखिए he is not eligible for further office either under the government of India और any of any state after he Ceases to hold his office. ठीक है, तो आप देखिए CAG के पोस्ट पे, पोस्ट के लिए कोई अपॉइंट हो गया, उसका ड्यूरेशन पूरा हो गया, इसके बाद ये कोई भी, ठीक है, कोई भी सरकारी पोस्ट के लिए इसको अपॉइंट नहीं कर सकता, स्टेट पे भी नहीं और आ, सेंटर पे भी नहीं। ठीक है, तो ऐसा क्यों? तो देखिए अगर आ, मुझको या आपको अगर CAG के पोस्ट पे रखा जाता है सिक्स इयर्स, तो अब आप क्या सोचेंगे कि आगे जाके मुझे ये CAG की पोस्ट मेरी चली जाएंगी, उसके बाद मुझे गवर्नमेंट में कोई अच्छी सी जॉब मिल जाए, कोई अच्छी सी पोस्ट मिल जाए, तो आप क्या करेंगे, गवर्नमेंट का काम सुनेंगे, किसी मिनिस्टर का काम सुनेंगे, हाजी हाजी करेंगे, ताकि जब भी आपकी पोस्ट ये चले जाए, ड्यूरेशन पूरा हो जाए, आपको अच्छी सी पोस्ट मिल जाए। ठीक है, तो आप आपका काम प्रॉपरली नहीं करेंगे, तो इसलिए इसके बाद CAG अगर कोई बन जाता है, उसका ड्यूरेशन पूरा हो जाता है, उसके बाद इसको कोई भी गवर्नमेंट जॉब या कोई कहेंगे हम इसको कोई पोस्ट नहीं मिल सकती, सेंटर पे भी नहीं और स्टेट पे भी नहीं, ताकि ये अपना काम प्रॉपरली कर सके या कोई इसे धमकी ना दे सके, कोई ऑफिसर, एग्जीक्यूटिव या कोई मिनिस्टर के भाई अगर तूने आ, हमारे साथ ऐसा किया, ऑडिट किया, ये किया, वो किया, तो बाद में हम तुझको परेशान करेंगे, कोई भी गवर्नमेंट जॉब तुझे नहीं लगेंगी। ठीक है, तो इनको बाद में गवर्नमेंट से कुछ लेना देना नहीं है CAG को, उनको कोई भी गवर्नमेंट पोस्ट नहीं मिल सकती, ये कॉन्स्टिट्यूशन में बताया गया है। ठीक है, तो इस तरह से ये CAG की पोस्ट होती है, बहुत पावरफुल पार्ट है ये CAG. ठीक है, Comptroller and Auditor General of India, हमको upsc पता था, इलेक्शन कमिश्नर पता था, पता था, मगर CAG नहीं पता था, तो हमको अब इसकी पूरी नॉलेज आ गई है। तो अगर आपको ये मेरा वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, इस, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, मेरे चैनल विजन स्टडी आईक्यू को सब्सक्राइब कीजिए। तो ये वीडियो इनफ है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से CAG के लिए, CAG की स्टडी के लिए। तो thanks for watching my video.